नमस्कार दोस्तों, kadians cooking में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ पालक की तड़के वाली ज़बरदस्त टेस्टी और झटपट वाली इडली और साथ ही मूंगफली और नारियल की चटनी भी हम बनाएंगे। तो सबसे पहले इडली बना लेते हैं। इडली बनाने के लिए हमें लिया है एक कटोरी सूजी बारीक वाली और एक कटोरी दही। थोड़ी सी मैंने पालक ले ली है और इसे वॉश करके हम मिक्सी के जार में डाल देंगे। इसका हमें पेस्ट तैयार करना है, तो थोड़ा सा पानी भी मैंने ऐड कर दिया है और ये देखिए पेस्ट हो चुका है तैयार। तो यहाँ एक बोल में मैंने ले लिया है एक कटोरी सूजी जो बारीक वाली होती है और एक कटोरी दही और एक कटोरी जितना ही आप देख सकते हैं पालक का प्यूरी तैयार है। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, पालक हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और ख़ासकर कि आजकल के बच्चे सब्जियां खा कर के खुश नहीं होते हैं, तो इस तरीके से आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी इडलियाँ बनती हैं। तो इस बैटर को हमें पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देना है। सूजी अच्छे से फूल जाएगी तब तक। अब एक तड़का पैन में एक छोटा चम्मच मैंने ऑयल डाल दिया है और डेढ़ छोटे चम्मच मैंने इसमें सरसों के दाने डाल दिए हैं। एक छोटी चम्मच उड़द की दाल और एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है काजू चॉप करके। और अगर आप काजू की क्वांटिटी कम ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप वो कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा क्रंची सा आ, हमारी इडली तैयार होती है। जब आप हर बाइट में ना काजू आता है तो बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये देखिए हल्के से जब ये ब्राउन हो जाएंगे तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो तड़का हो चुका तैयार। और यहाँ पर मैं कुकर में रख रही हूँ दो बड़े ग्लास पानी डाल करके गर्म होने के लिए, ताकि फटाफट ही फिर हम इडली के लिए उसे रेडी कर लें। बैटर अच्छा गाढ़ा हो चुका है, इसमें मैंने अभी तड़का डाल दिया है। अच्छे से एक बार हम मिक्स कर लेते हैं। तो आप चाहे तो तड़के वाली इडली बना सकते हैं या बिना तड़के वाली भी आप बना सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स होने के बाद में अभी हमें इडली की जो प्लेट्स होती हैं इनको ग्रीस कर लेना है। तो मैं यहाँ ऑयल लगा करके अच्छे से इनको ग्रीस कर रही हूँ। और फिर हम इसमें लास्ट में डालेंगे इनो। और नमक मैंने अभी तक नहीं डाला था, मैं अभी नमक डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार। मिक्स कर लिया है और ये थोड़ा सा बैटर गाढ़ा है, मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है वन फोर्थ कप जितना। और ये देखिए ये इस तरीके से मिक्स होने के बाद में इसकी कंसिस्टेंसी। तो बैटर जब बिल्कुल तैयार हो जाए और इडली कुकर भी आपका पानी गर्म हो जाए तब हम इसमें इनो को डाल देंगे, क्योंकि इनो डालने के बाद में हमें ज़्यादा देर वेट नहीं करना है। और इनो को एक्टिव करने के लिए थोड़ा सा पानी डाल देंगे, एक डेढ़ चम्मच इनो मैंने डाल दिया है। एक पैकेट इनो आप इसमें डाल सकते हैं। और ये नीचे तक अच्छे से बोल में मैंने ये मिक्स कर लिया है और फटाफट ही अब हमें इसे इडली के प्लेट्स में डाल देना है। तो इंस्टेंट इडली बनाने के लिए आप इनो का यूज़ कर सकते हैं। इससे अच्छे से बैटर में जालियाँ बन जाती हैं और इडली हमारी बहुत ही सॉफ्ट बनती है।
तो सभी प्लेट्स में मैंने बैटर को डाल दिया है और इस तरीके से आपको इडली के ऊपर ये जो होल्स होते हैं इस तरीके से आपको करना है ताकि प्रॉपर स्टीम मिल जाए सभी इडलियों को। और पानी गर्म हो चुका है, बस अब फटाफट इसे हम रख देते हैं कवर करके। तो हाई फ्लेम पे हमें इसे 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देना है। और ये देखिए 15 मिनट के बाद में मैं आपको दिखा देती हूँ इडलियाँ हो चुकी हैं तैयार। चाकू से अगर आप ऐसे प्रिक करेंगे तो क्लीन आना चाहिए नाइफ़, उस पर बिल्कुल भी बैटर नहीं चिपका रहना चाहिए। गैस का फ्लेम मैंने अभी बंद कर दिया है और पाँच मिनट ढक करके छोड़ देंगे। और पाँच मिनट के बाद में फिर आप इन इडलियों को निकाल लें और चाकू या स्पून की मदद से अब आप इजीली इसे डिमोल्ड कर सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही स्पंजी हमारी इडलियाँ बनके तैयार हो चुकी हैं और ये कितने अच्छे से फूली हैं। और आप देख सकते हैं बैटर बिल्कुल भी प्लेट्स पे नहीं चिपक रहा है, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही अच्छी वाली इडलियाँ तैयार हो चुकी हैं। तो इन सभी को अभी मैं निकाल लेती हूँ और आगे मैं अभी आपको चटनी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो बहुत ही टेस्टी और वो भी एक इंस्टेंट ही रेसिपी है, तो आप उससे भी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इन इडलियों के साथ में, या फिर आप किसी भी साउथ इंडियन खाने के साथ में उस चटनी को ट्राई कर सकते हैं। तो ये अभी आप देख सकते हैं इडली कलरफुल वाली बहुत ही हेल्दी वाली तैयार हो चुकी हैं बिना ज़्यादा टाइम के। तो अभी मूंगफली और नारियल की चटनी बनाने के लिए आधी कटोरी मैंने भुनी हुई मूंगफली ली है और आधी कटोरी ही दही ली है, थोड़ा सा फ्रेश नारियल, ताज़ा नारियल ले लिया है, लहसुन, हरी मिर्च, थोड़ी सी चीनी और नमक। अगर आपको दही नहीं लेनी है तो आप यहाँ पर इमली का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन खटास के लिए मैं दही का यूज़ कर रही हूँ। तो एक छोटे वाले जार में, मिक्सी के जार में मैंने सभी चीज़ों को डाल दिया है और बिना पानी डाले पहले एक बारी हम मिक्सी को चला लेते हैं। और ये देखिए इस तरीके से एक बारी चम्मच इसमें हम चला देंगे और दही को अब हम इसमें डाल देंगे। और ये चटनी एकदम रेडी, थोड़ी सी गाढ़ी है तो इसमें मैं अभी थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ और फिर से मिक्सी को अभी चला लेंगे। तो कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा गाढ़ा पसंद है तो पानी कम डालें। और टेस्ट करके देख लीजिए, नमक मिर्च वगैरह सब बराबर है। तो बस अब हम तड़का तैयार कर लेते हैं। तड़के के लिए एक छोटी चम्मच मैंने ऑयल डाल दिया तड़का पैन में और एक छोटी चम्मच जितना सरसों के दाने। गैस का फ्लेम बंद कर दिया। अभी मैंने इसमें करी पत्ता भी डाल दिया है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, आप ज़रूर से करी पत्ता को भी ऐड कर दीजिएगा। और बस चटनी के ऊपर अब हम इसे डाल करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो झटपट वाली चटनी भी तैयार और झटपट वाली इडली भी तैयार। तो आज की वीडियो में आपको दोनों में से सबसे अच्छी वाली रेसिपी कौन सी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस हेल्दी और आसान वाली रेसिपीज़ को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर करें। और ये आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट और फ्लफ़ी इडली तैयार हो चुकी हैं और बहुत ही टेस्टी वाली चटनी भी।
और अभी मैं आपको तोड़ करके दिखा देती हूँ ये कितनी जालीदार बनी है और कितनी सॉफ्ट बनी है। तो आप जब भी इडली खाने का मन करे तो दाल चावल भिगो करके घंटों वेट करने की ज़रूरत नहीं है और बैटर को फर्मेंट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरीके से जालीदार, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही स्पंजी आप इडली घर पे फटाफट ही बना सकते हैं। और अगर आपके बच्चे सब्जियां नहीं खाते हैं तो इस तरीके से कोई भी सब्ज़ी आप इसमें मिक्सी में ब्लेंड करके अच्छे से इस बैटर में डाल करके मिक्स करके इन इडलियों को तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे की सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की वीडियो में आपको सबसे बेस्ट वाली रेसिपी कौन सी लगी। और शेयर कीजिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फेसबुक पे और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में। Thank you for watching, stay connected.